Hello friends, welcome you to your own study channel Ab Padhega India में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं केबीसी नैनो पब्लिकेशन का Bihar daroga mains परीक्षा का मॉडल सेट पेपर थ्री। दो first and second model test paper already uploaded है, आप प्लेलिस्ट से जाकर इसे देख सकते हैं। साथ ही साथ एडिटोरिया वॉल्यूम फर्स्ट और प्लेटफॉर्म वॉल्यूम सेकंड का model test paper Bihar Daroga mains के लिए आ, हमारे चैनल पे उपलब्ध है, आप जाकर वहां से देख सकते हैं और अपने प्रिपरेशन में मदद ले सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और कमेंट ज़रूर करिएगा। तो आइए फर्स्ट क्वेश्चन से देखते हैं। स्लीप एपनिया एक भयंकर निद्रा दोष है जिसमें लोग स्लीप एपनिया एक भयंकर निद्रा दोष है जिसमें लोग नींद में सांस लेने और छोड़ने में बार बार उन्हें दिक्कत होता है। मतलब जिनको ये बीमारी होती है वो नींद में सांस लेने और छोड़ने में उन्हें प्रॉब्लम होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, निद्रा में बार बार थोड़ी थोड़ी देर में श्वास बाधित होता है। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सूची वन और सूची टू को सुमेलित मिलान करना है आपको। तो यहाँ देखिए बीटी कल्चर, बीटी कल्चर को हम क्या कहते हैं? अंगूर की खेती को। वेजी कल्चर आपका हो गया, वो हो गया वृक्षों की कृषि। पीसी कल्चर हो गया मछली पालन, और ओरी कल्चर हो गया आपका सब्जी की खेती। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पादप हार्मोन है? पादप हार्मोन it means इसको हम फाइटो हार्मोन्स कहते हैं। ये प्लांट के ग्रोथ को कंट्रोल करता है और उसमें हेल्प करता है। तो फाइटो हार्मोन्स आपका साइटोकाइनिन एक फाइटो हार्मोन्स है जो कि आपके प्लांट्स के ग्रोथ को हेल्प करता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए इंसुलिन, इंसुलिन ह्यूमन बॉडी में हार्मोन सिक्रेट होता है, ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। थायरोक्सिन भी ह्यूमन बॉडी में ही इसका सिक्रेशन होता है, ये थायरो ये थायराइड ग्लैंड से इसका सिक्रेशन होता है और शरीर के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। इरेस्ट्रोजेन होता है, ये important for sexual and reproductive development के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। तो अगर फाइटो हार्मोन की बात की गई है तो इसका सही आंसर हो जाएगा cytokinin. Option number D is the right answer. Next question देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा तना है? देखिए सलजम, गाजर, शकरकंद, ये सारे आपके क्या हैं? रूट आते हैं। और अदरक क्या है? तना है। अदरक, हल्दी, ये सारे तना होता है। तो इस, इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं, फाइव नंबर क्वेश्चन। निम्नलिखित में से किसका उपयोग रक्त कैंसर में के उपचार में किया जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, फॉस्फोरस थर्टी टू।
देखिए, रक्त कैंसर जिसको हम ल्यूकेमेन ल्यूकेमिया भी कहते हैं, इसके जांच और उपचार में फास्फोरस 32 का यूज करते हैं। अब देखिए, अगर बात करें आयोडीन 131 का, तो इसका यूज थायराइड कैंसर में करते हैं। सोडियम 24 का यूज ब्लड सर्कुलेशन सिंड्रोम के ट्रीटमेंट में किया जाता है। कोबाल्ट 60, ये इंपॉर्टेंट है आपका कोबाल्ट 60, ये अक्सर पूछा जाता है अभी ये ये, ये इसका यूज हम ट्यूमर और कैंसर ट्रीटमेंट में कोबाल्ट कोबाल्ट 60 का हम यूज करते हैं। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, डेंगू बुखार में मानव शरीर में निम्नलिखित में से किसकी कमी हो जाती है? ये तो सभी जानते हैं कि डेंगू बुखार में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या है, सही आंसर है। तो डेंगू एक क्या है आपका, वायरल फीवर है, जो एंडीज नामक मच्छर के काटने से होता है। यह मच्छर समांतर दिन में काटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेवन नंबर क्वेश्चन, मनुष्य के अंगों में कौन सा एक हानिकारक विकिरणों से सर्वाधिक सुप्रभाव होता है? तो देखिए, हानिकारक विकिरण इट मीन्स अल्ट्रावायलेट रे क्या है आपका, हानिकारक विकिरण है। तो जो मनुष्य का जो अंग खुला होगा वो सबसे ज़्यादा पराबैंगनी किरणों से ज़्यादा प्रभावित होगा। तो मनुष्य पराबैंगनी किरणों से के प्रति मनुष्य की आंखें क्या है जो सर्वाधिक इफेक्टेड होती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, आंख। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एट नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे हंसने वाली गैस कहा जाता है? तो हंसने वाली गैस नाइट्रस ऑक्साइड को कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, nitrous oxide. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद क्या है? तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को क्या फोटोसिंथेसिस कहते हैं। फोटोसिंथेसिस में क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर और सनलाइट से एनर्जी लेके फोटोसिंथेसिस के प्रक्रिया होती है, प्रकाश संश्लेषण होता है। और उसके बाद कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन और वाटर निकलता है। तो इसका उत्पाद क्या हो जाएगा आपका, ऑक्सीजन। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेन नंबर क्वेश्चन, आधुनिक रसायन शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लेवेसियर। इनको फादर ऑफ केमिस्ट्री भी कहा जाता है। अब देखिए कि स्टडी ऑफ केमिस्ट्री को क्या कहते हैं, तो स्टडी ऑफ केमिस्ट्री को रसायन विज्ञान के अध्ययन को केमी केमी टेकिंग कहते हैं। अब देखिए रदरफोर्ड की बात किया जाए तो Rutherford known for discovery of nucleus and proton, इन्होंने न्यूक्लियस और प्रोटॉन का डिस्कवरी के लिए ये जाने जाते हैं। आइंस्टीन, ये इन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला दिया था, E equal to M C square. और सी वी रमन, ये भारत के वैज्ञानिक हैं जिन्होंने जिनको नोबेल पुरस्कार मिला था। इनको नोबेल पुरस्कार किसके लिए मिला था, रमन इफेक्ट के लिए मिला था। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका पूछ रहा है कि इलेक्ट्रो इंसेफेलोग्राम ईईजी निम्न में से किसकी निगरानी के लिए उपयोग करते हैं? तो ये ब्रेन में इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी इट मीन्स विद्युत संवेगों को रिकॉर्ड करता है। ये मस्तिष्क से जुड़ी समस्याओं का पता लगाने के लिए ईईजी का उपयोग किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, मस्तिष्क। इसका उपयोग मस्तिष्क में इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी इट मीन विद्युत संवेगों को रिकॉर्ड करने के लिए किया जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, दृश्य स्पेक्ट्रम इट मीन्स आपका क्या हो गया, विजुअल स्पेक्ट्रम कह सकते हैं इसको। आपका पूछ रहा है, इसका सीमा पूछ रहा है, तो इसका सीमा क्या होता है, thirty nine hundred angstrom to seventy six hundred angstrom. It means इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। एंगस्ट्रम क्या है, ये वेवलेंथ का यूनिट है और थर्टी नाइन हंड्रेड से कम जिसका वेवलेंथ होता है वो अल्ट्रावायलेट रे होते हैं, जिनका वेवलेंथ थर्टी नाइन हंड्रेड एंगस्ट्रम से कम होता है। और seventy, seventy nine hundred, sorry, seventy six hundred angstrom से ज़्यादा वेवलेंथ वाले रे होते हैं उनको इंफ्रारेड रे कहते हैं। मतलब इंफ्रारेड रे का आपका जो वेवलेंथ है वो सेवेंटी सिक्स हंड्रेड एंगस्ट्रम से ज़्यादा होता है। और इसके बीच का जो हुआ thirty nine hundred to seventy six hundred angstrom तक का वेवलेंथ का दैर्ध्य तरंग के, को हम विजुअल स्पेक्ट्रम कहते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टूटी हड्डियों की रक्षा के लिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का पेरिस का प्रयोग होता है। यह क्या है? यह एक आपका जिप्सम है। तो option number D is the right answer. आपका देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस निर्जलीय जिप्सम है जो प्राय वाइट कलर का होता है और आपको प्लास्टर ऑफ पेरिस वाटर से रिएक्ट करके जिप्सम बनाता है और ये बहुत ही कम टाइम में हार्ड हो जाता है, इसीलिए इसका हम यूज टूटी हड्डियों को फिक्स करने में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, टेफ्लॉन निम्नलिखित में से किस एकलक का बहुलक है? बहुलक इट मीन्स पॉलीमर। टेफ्लॉन क्या है आपका, एक पॉलीमर है। और एकलक पूछ रहा है इट मीन्स इसका मोनोमर पूछ रहा है। मतलब आपका पॉलीमर क्या होता है, a large molecule made of a smaller one, मतलब मोनोमर से मिलके जो बन, लार्ज मॉलिक्यूल बने होते हैं उसको हम पॉलीमर कहते हैं। जैसे कि पॉलीथीन भी एक पॉलीमर है, तो इसका आपका मोनोमर क्या हुआ, इथिलीन होता है। टेफ्लॉन का मोनोमर क्या होता है, टेट्राफ्लोरो इथिलीन होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और विनाइल क्लोराइड क्या है आपका, एक मोनोमर है जिस, जिसका आपका पॉलीमर क्या है, पीवीसी उसका पॉलीमर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, वनस्पति में पानी के स्थानांतरण के लिए यह कोशिकाएं जिम्मेदार होती है, कौन कौन से हैं देखिए आपके दिया हुआ। तो आपका वनस्पति के जाइलम जो है जल एवं खनिज लवणों को पत्तियों तक पहुंचाता है। और फ्लोएम क्या, फ्लोएम क्या कहता है, पत्तियों जल और खनिज लवण को पहुंचाया और फोटोसिंथेसिस के थ्रू क्या हुआ, वो पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं। तो फ्लोएम क्या हुआ, वो पत्तियों द्वारा जो भोजन बनाए गए हैं उसको पौधों के अन्य भागों तक पहुंचाता है। तो आपसे क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, वनस्पति में पानी के स्थानांतरण, तो पानी का स्थानांतरण कौन कर रहा है, जाइलम कर रहा है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, कास्ट उत्तक, जिसको हम जाइलम बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित घटनाओं को काल, काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। अब देखिए क्या पूछ रहा है आपसे, आपसे सारे आपके ये हंटर आयोग, सेडलर आयोग, वुड का घोषणा पत्र और सार्जेंट, सार्जेंट आयोग है। ये पूछ रहा है इसको काल, इसको आपको सीरियल वाइज अरेंज करने के लिए बोल रहा है। तो सबसे पहले आपका क्या हुआ, वुड घोषणा पत्र, जो कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल के प्रधान चार्ल्स, प्रधान चार्ल्स वुड द्वारा उन्नीस जुलाई अठारह सौ चौवन में जारी किया गया था। तो सबसे पहले क्या हो जाएगा आपका, वुड का घोषणा पत्र आ जाएगा। उसके बाद क्या है, हंटर आयोग की स्थापना हुई थी। हंटर आयोग की स्थापना ब्रिटिश शासनकाल में लॉर्ड रिपन द्वारा की गई थी और कब की गई थी, अठारह सौ बेरासी ईस्वी में की गई थी। उसके बाद आएगा सैडलर आयोग, जिसका गठन उन्नीस सौ सत्रह में कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं के अध्ययन के लिए doctor M M E Sadler के नेतृत्व में किया गया था। सबसे लास्ट है आपका सार्जेंट योजना। सार्जेंट योजना, तो सार्जेंट योजना वर्ष उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में केंद्रीय शिक्षा सलाहकार मंडल ने प्रस्तुत की थी। तो अरेंज करने की बात आएगी तो पहले आपका वुड घोषणा पत्र आ जाएगा, उसके बाद आपका हंटर आयोग आएगा और तब आपका सैडलर आयोग आएगा और लास्ट आपका क्या है, आपका सार्जेंट योजना होगा। तो आप इसको मैच कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, निम्नलिखित में से सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन से केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित है? तो यहाँ देखिए, कालीबंगा जो है राजस्थान में है, लोथल गुजरात में स्थित है, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में है तथा हुलास सहारनपुर जिले में स्थित है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, थ्री और फोर क्या है आपका, उत्तर प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एटीन, निम्नलिखित में से किसे गांधी इरविन समझौतों में महात्मा गांधी के लाभ को संतावना पुरस्कार कहा था? तो इरविन के जीवनीकार एलन कैम कैम्पबेल जॉनसन ने गांधी इरविन समझौते में महात्मा गांधी के लाभों को संतावना पुरस्कार कहा था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Alan Campbell Johnson. और ये कौन थे? इरविन के जीवनीकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, देसेर कथा पुस्तक किसने लिखी है? देसेर कथा पुस्तक महान क्रांतिकारी विचारक एवं लेखक सुखराम गणेश देवशंकर ने द्वारा लिखी गई है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। और यह है पुस्तक की रचना स्वाधीनता की चेतना का जागरण विकास के लिए किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सती को गैर कानूनी घोषित किसने किया था? तो देखिए, हम जनरली पढ़ते आ रहे थे कि सती प्रथा का अंत राजा राम मोहन राय ने किया था, जबकि राजा राम मोहन राय ने इसकी सती प्रथा के खिलाफ आंदोलन की शुरुआत की थी। इन्हीं के प्रयासों के बदौलत अठारह सौ उनतीस ईस्वी में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सती प्रथा को प्रतिबंधित किया था। तो अगर होगा प्रति कानूनी गैर कानूनी किसने घोषित किया था? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक ने किया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, William Bentinck. Next question देखते हैं ट्वेंटी वन, बाहमनी समाज राज्य का संस्थापक कौन था? तो बाहमनी राज्य का की स्थापना तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ था और इसका संस्थापक आपका अलाउद्दीन हसन था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, द्वैत शासक द्वैत शासन का जन, जनक किसे माना गया था? द्वैत शासन कहते किसको हैं? जब दो शासक एक साथ सत्ता का संचालन करते हैं उसे द्वैत शासन कहते हैं। इस सिद्धांत को लियोनेल कार्टिस ने अपनी पुस्तक डायरकी में प्रतिपादित किया था। अब देखिए उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में, एग्जाम्पल के तौर पर इसको समझिए, उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में बंगाल, बिहार और उड़ीसा में भू राजस्व वसूलने का अधिकार ईस्ट इंडिया कंपनी के पास थी, जबकि प्रशासन बंगाल के नवाब के हाथ से चलता था। तो ये सत्ता के दो केंद्र थे, इसे हम द्वैत शासन कहते हैं। तो अगर इसके आंसर की बात की जाए तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका Lionel Curtis, option number D. Next question देखिए ट्वेंटी थ्री, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित नहीं थे? तो देखिए दिए गए विकल्प में कौन कौन से हैं? R D Banerjee, K N Dikshit, S S Vats, ये सारे जो हैं ये भारतीय रंगापुर गुजरात की खोज इन्होंने की थी। ये सभी भारतीय पुरा पुराविद हैं जो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन से संबंधित हैं, जबकि बी ए स्मिथ जो हैं वो विदेशी इतिहासकार थे। तो ये मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के उत्खनन से संबंधित नहीं है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, B A Smith. Next question देखिए ट्वेंटी फोर, फराजी कौन थे? फराजी फराजी आंदोलन अठारह से उन्नीस अठारह सौ उन्नीसवीं सदी में पूर्वी बंगाल में होने वाला एक धर्म सुधार आंदोलन था, जिसका नेतृत्व फरीदपुर के हाजी शरीयतुल्लाह ने किया था। तो ये फराजी हाजी शरीयतुल्लाह के अनुयायी थे। तो ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार के कौन से स्थान से गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह किया था? तो ये सभी जानते हैं, चंपारण से गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह किया था। क्यों किया था? देखिए, तीन कठिया प्रथा मतलब एक बीघा में तीन कट्ठा जमीन पर नील की खेती करना अनिवार्य के विरुद्ध भारत में सत्याग्रह का प्रथम प्रयोग गांधी जी द्वारा 1917 ईस्वी में बिहार के चंपारण में किया गया था, जिसे ही हम चंपारण सत्याग्रह कहते हैं। और चंपारण चंपारण सत्याग्रह का गांधी जी द्वारा सफल नेतृत्व किए जाने से रविन्द्रनाथ टैगोर उनसे बहुत ही प्रभावित हुए थे और उन्होंने महात्मा गांधी को महात्मा का महात्मा की उपाधि उनसे सुशोभित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26, किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चौरी चौरा हत्याकांड। देखिए, असहयोग आंदोलन कब हुआ था? 1920 ईस्वी में। ये नागपुर के कांग्रेस अधिवेशन में इसकी आ, इसकी पुष्टि की गई थी। और 1922 ईस्वी में गांधी जी ने वायसराय को एक पत्र लिखकर धमकी दी थी कि यदि एक सप्ताह के अंदर सरकार की उत्पीड़नकारी नीतियां वापस नहीं ली गई तो व्यापक सविनय आंदोलन शुरू किया जाएगा। और उन्होंने आ, ये अपना सॉरी ब्रिटिश ने अपना रवैया नहीं बदला, जिसकी वजह से गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था। लेकिन उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में स्थित चौरी चौरा नामक स्थान पर 5 फरवरी 1922 को पुलिस के 22 जवानों को थाने के अंदर जिंदा जला दिया गया था। इससे गांधी जी बहुत ही आहत हुए थे और उन्होंने असहयोग आंदोलन को वापस ले लिया था और इसीलिए उन्होंने कहा था कि असहयोग आंदोलन उनकी हिमालय जैसी भूल थी। तो असहयोग आंदोलन आपका 1920 ईस्वी में हुआ था और ये नागपुर के कांग्रेस अधिवेशन में इसकी पुष्टि की गई थी, फैसला लिया गया था कि करना है। और ये चौरी चौरा हत्याकांड जो कि 5 फरवरी उन्नीस सौ बाईस को हुआ था, जिसकी वजह से इसको गांधी जी ने वापस ले लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, निम्नलिखित पंक्तियों में से किसने लिखा सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजू एक कातिल में है? तो ये राम प्रसाद बिस्मिल ने लिखा था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ये काकोरी षड्यंत्र के तहत इन राम प्रसाद बिस्मिल को काकोरी षड्यंत्र के तहत इन पर अभियोग चलाकर 19 दिसंबर 1927 को काकोरी कांड में गोरखपुर की जिला जेल में इन्हें फांसी दे दी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 28, गुलाम वंश के प्रथम शासक कौन थे? तो गुलाम वंश के प्रथम शासक कुतुबुद्दीन ऐबक थे। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए 29 नंबर क्वेश्चन, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी के शासक कौन थे? तो अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक रामचंद्र देव थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा Option number B. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी, असहयोग आंदोलन शुरू किया गया था वर्ष 1920 में, अभी हमने इसका इसके बारे में पढ़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुमेल इसको मैच करना, मैच देखिए यहाँ से देखते हैं। बारदोली कहाँ है? गुजरात में है। चौरी चौरा कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, अभी हमने देखा। येरबदा कहाँ है आपका? महाराष्ट्र में है। और नो, नोआखली कहाँ है? पश्चिम बंगाल में है। तो ये सही सही मैच हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी। तो कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसकी स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुई थी। और इसकी स्थापना किसने किया था? इस, इसकी स्थापना आनंद मोहन बोस के सहयोग से सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी थ्री, मुद्रा राक्षस नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो मुद्रा राक्षस पुस्तक का रचना विशाखापत्तनम में की गई थी। इसमें चाणक्य की योजनाओं का वर्णन किया गया है। सॉरी, मुद्रा राक्षस मुद्रा मुद्रा राक्षस की रचना विशाखापत विशाख विशाखा दत्त ने की थी और इसमें चाणक्य की योजनाओं का वर्णन किया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र अर्थशास्त्र की रचना की है, बाणभट्ट ने हर्षचरित एवं कादम्बरी की रचना की है, कल्हण ने राजतरंगिणी लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फोर, निम्नलिखित उद्योगपतियों में से कौन से व्यक्ति लंबे समय तक ई आई सी के खजांची रहे तथा उन्नीस सौ तीस ईस्वी में जेल भी गए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा Jamnalal Bajaj. Option number B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, संविधान भारतीय संविधान की छठी अनुसूची के प्रावधान निम्नलिखित में से किस राज्य में लागू होते हैं? तो भारतीय संविधान के छठी अनुसूची के प्रावधान त्रिपुरा राज्य में लागू होते हैं। ये छठी अनुसूची में है क्या? तो छठी अनुसूची के दो सौ चौवालीस पार्ट टू और दो सौ पचहत्तर पार्ट वन से संबंधित है। इसमें असम, मेघालय और Tripura, Mizoram, it means north east के राज्यों में जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित का प्रावधान है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A Tripura. Next question देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन कीट से प्राप्त नहीं होता है? रेशम क्या है? कीट से प्राप्त होता है। शहद भी, लाख भी, मोती जो है वो कीट कीट से प्राप्त नहीं होता है। मोती मोलास्का संघ के जीव पिंकटाडा या पर्ल ओइस्टर से प्राप्त किया जाता है, जो कि कीट की श्रेणी में नहीं आते हैं। फिर से याद बोल रही हूँ, याद रखिएगा, मोती आपके पर्ल ओइस्टर से प्राप्त किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में भारत की निम्नलिखित मिट्टियों में से कौन सा बेसाल्ट लावा के अपक्षय के कारण निर्मित होता है? मतलब बेसाल्ट लावा जो है उसके टूटने के कारण कौन सी मिट्टी का निर्माण होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा रेगुर मिट्टी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या है, राइट आंसर हो जाएगा। रेगुर मिट्टी का निर्माण बेसाल्ट के चट्टानों के टूटने फूटने से होता है। इसमें आयरन, चूना, एल्युमिनियम और मैग्नीशियम की बहुलता होती है। इस मिट्टी का रंग काला रंग का हो, काले रंग का होता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, थर्टी एट नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रजातियों में से किससे उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी संबंधित हैं? तो उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी अर्थात अमेरिकी इंडियन उत्तर और दक्षिण अमेरिका के प्राचीनतम निवासी हैं। ये मंगोलाइट प्रजाति की एक शाखा माने जाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मंगोलाइट से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत के प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? तो विशाखापत्तनम एवं कोची बंदरगाह प्राकृतिक बंदरगाह है, जबकि चेन्नई और तूतीकोरम कृत्रिम बंदरगाह है। तो चेन्नई और तूतीकोरम आपके एक और तीन आपके हो जाएगा, सॉरी ये पूछ रहा है प्राकृतिक बंदरगाह, तो आपके हो जाएगा कोची और विशाखापत्तनम, मतलब दो और चार। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कहाँ विश्व का सबसे प्रमाणित तेल भंडार स्थित है? तो आपका इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वेनेजुएला में। देखिए ओपेक के अनुसार, ओपेक संगठन जो है वो जारी करता है, नवीनतम आंकड़ों जो जारी किया है उसमें सबसे बड़ा प्रमाणित कच्चे तेल का भंडार वेनेजुएला को बताया है। और दूसरे नंबर पे कौन है? सऊदी अरब है। फर्स्ट पे वेनेजुएला हो गया, दूसरे पे सऊदी अरब हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ड्राकेन्सबर्ग पर्वत है, तो ये पर्वत दक्षिण पूर्व अफ्रीका में पाया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं, निम्न निम्न में से कौन सा एक स्थलरुद्ध देश है? मतलब लैंडलॉक, स्थलरुद्ध देश मतलब लैंडलॉक कंट्री बोलते हैं, मतलब उसके चारों तरफ लैंड लैंड एरिया हो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, हंगरी है। देखिए हंगरी क्या है, यूरोप का यूरोपीय में यूरोप में आता है। यूरोप में सत्रह ऐसे देश हैं जो स्थलरुद्ध देश हैं, जिनमें से हंगरी भी एक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्टी थ्री नंबर, करेबास मित्र मृतिका जो जाफरन मतलब केसर का एक स्थानीय प्रकार है के उत्पादन में उपयोगी होता है, पाई जाती है। देखिए आप सभी जानते हैं केसर की खेती ज़्यादातर हिमालय सॉरी कश्मीर हिमालय में होता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, करेबास मृत्तिका कश्मीर हिमालय में पाई जाती है, जो अत्यधिक उपजाऊ मिट्टी होती है और ये केसर की खेती के लिए उपयोगी मानी जाती है। इस मिट्टी में बादाम, अखरोट आदि भी उगाए उगाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फोर्टी फोर, संयुक्त राज्य अमेरिका का रस्ट बाउल निम्नलिखित में से किस प्रदेश में से संबंधित है? <coughs> सॉरी, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पिट्सबर्ग प्रदेश से। संयुक्त राज्य अमेरिका का रस्ट बाउल पिट्सबर्ग प्रदेश से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 45 नंबर क्वेश्चन, तमिलनाडु में सर्वाधिक सूती वस्त्र के कारखाने कहाँ पाए जाते हैं? तो वर्तमान में सर्वाधिक कपास का उत्पादन तो गुजरात में होता है, लेकिन सूती वस्त्र के उत्पादन में तमिलनाडु का स्थान प्रथम है, क्योंकि तमिलनाडु में सर्वाधिक कपड़ा मिले हैं वहाँ पे। और तमिलनाडु के कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर भी कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका कोयम्बटूर, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 46 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है? तो बंगाल की खाड़ी में गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, महानदी, कृष्णा, कावेरी, ये सारी नदियां हैं वो बंगाल की खाड़ी में गिरती है, जबकि नर्मदा और ताप्ती है वो खंबात की खाड़ी में गिरती है। तो आपसे पूछा जा रहा है कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती है, तो गंगा, ब्रह्मपुत्र और गोदावरी, और महानदी, कृष्णा और कावेरी भी। तो ए और बी आपका दोनों सही है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 47, निम्नलिखित में से कौन सा सौरमंडल का भाग नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, निहारिका। निहारिका अत्यधिक प्रकाशन आकाशीय पिंड है जो गैस और धूल के कणों से मिलकर बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 48, दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 22 दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विश्व के विशाल बलित पर्वतों की रचना आज से लगभग कितने मिलियन वर्ष पूर्व हुई थी? तो विश्व में विशाल बलित पर्वतों की रचना आज से 30 मिलियन वर्ष पूर्व टर्शियरी युग में हुई थी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, 30 million year ago. Next question देखिए 50, अफ्रीका की मूलभूत जनजाति पिग्मी किस नदी घाटी में पाई जाती है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कांगो घाटी में। विषुवतीय क्षेत्र में निवास करने वाले नाते कद के बौने लोगों को पिग्मी के नाम से जाना जाता है और कांगो बेसिन में पिग्मी जनजाति पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 51, अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा खींचा जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा it means international date line 180 degree देशांतर से खींची जाने वाली एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा है जो प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, प्रशांत महासागर से गुजरती है international date line. Next question देखते हैं, संसार की छत किसे कहा जाता है? तो पामीर के पठार को संसार की छत कहा जाता है, जो मंगोलिया और चीन में विस्तृत है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पामीर को संसार की छत कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 53, भारत की आवश्यकता से अधिक उत्पादन करता है। तो भारत आवश्यकता से अधिक उत्पादन चाय का उत्पादन करता है। तो option number A is the right answer. Next question देखते हैं 54 नंबर क्वेश्चन, भारत की जनसंख्या वृद्धि के संबंध में किस वर्ष को महान विभाजक वर्ष माना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका 1921 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 55 नंबर क्वेश्चन, सरकारिया आयोग की संस्तुतियां निम्नलिखित से किससे संबंधित है? तो केंद्र सरकार केंद्र और राज्य संबंधों पर विचार करने तथा उस के बारे में सुदृढ़ बनाने के लिए उच्चतम न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश आर एस सरकारिया की अध्यक्षता में जून उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में यह एक आयोग का गठन किया गया था, जिसमें बी वी शिवारमन और एस आर सेन इनके दो अन्य सदस्य थे। तो आप इस देखिए आंसर इसका देखते हैं, ये क्या है, केंद्र और राज्य के संबंधों पर विचार करने के लिए इसका गठन किया गया था। तो इसका option number D is the right answer. Next question देखते हैं 56, भारतीय संविधान में राज्यों का संघ की संकल्पना सॉरी संकल्पना को प्राप्त किया गया है। तो भारतीय संविधान में राज्यों का संघ की संकल्पना को ब्रिटिश नॉर्थ अमेरिका एक्ट से प्रेरित है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक के अनुसार भारत राज्यों का संघ कहा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, British North America अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किसी जाति तथा जनजाति को अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति घोषित करने हेतु शक्ति संपन्न संवैधानिक प्राधिकारी कौन होते हैं? तो इसके संवैधानिक प्राधिकारी भारत के राष्ट्रपति होते हैं। तो ऑप्शन नंबर इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारत का राष्ट्रपति। संविधान के अनुच्छेद 341 के तहत किसी जाति को अनुसूचित जाति घोषित करने तथा अनुच्छेद 342 के तहत किसी जाति को अनुसूचित जनजाति घोषित करने की शक्ति राष्ट्रपति के पास होती है। आठ के लिए याद रखिएगा, 341 के के तहत अनुसूचित जाति को और 342 के तहत अनुसूचित जनजाति, मतलब 341 से एसटी के लिए, एससी के लिए हो गया और 342 एसटी के लिए, मतलब अनुसूचित जनजाति घोषित करने के लिए। शक्ति किन के पास होती है? राष्ट्रपति के पास होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 58 नंबर क्वेश्चन, भारत में नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधन कौन कर सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका सांसद। भारत में नागरिकों के मौलिक अधिकारों में संशोधित करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ सांसद के पास होता है। भारतीय संविधान का भाग 20 अनुच्छेद 368 के तहत संविधान में संशोधन की शक्ति शामिल है। पार्ट की बात किए देखें तो भाग 20 है और आर्टिकल 368 आपका संवैधानिक संशोधन का अधिकार देता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक भारत के संविधान का संघीय लक्षण नहीं है? तो देखिए, केंद्र तथा राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा आपका ये संविधान का संघीय लक्षण है। पूर्ण रूप से लिखित संविधान भी है हमारा। हम इंडियन को एक हरी नागरिकता है मिली हुई है, और हमारे पास हमारा जो न्यायपालिका है वो भी स्वतंत्र है। तो ये तो सारे भारत के संविधान के संघीय लक्षण है मेरे हिसाब से। तो इसका आंसर ये गलत क्वेश्चन से किया गया है। अब आप एक बार इसे आप भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, निम्नलिखित में से कौन अपने प्रधानमंत्रित्व काल में लोकसभा के सदस्य थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C Chandrashekhar. Chandrashekhar Bharat के नौवें प्रधानमंत्री थे। इनका कार्यकाल उन्नीस सौ नब्बे से दस नवंबर उन्नीस सौ नब्बे से इक्कीस जून उन्नीस सौ इक्यानवे तक था। चंद्रशेखर भारत के निचले सदन लोकसभा के सदस्य थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपने पद त्याग कर सकता है किसने पत्र लिख के? तो ये राष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देते हैं, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी टू, अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग गठित का प्रावधान है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका 338 और 338 ए। अनुच्छेद 338 के तहत अनुसूचित जातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग तथा आर्टिकल 338 ए के तहत अनुसूचित जनजातियों के लिए राष्ट्रीय आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका option number A. Next question देखते हैं 63, निम्नलिखित में से कौन सा योजना आयोग तथा राज्य सरकारों के बीच समन्वयकर्ता का कार्य करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राष्ट्रीय विकास परिषद करता है। देखिए, राज्य तथा केंद्रों के बीच शक्तियों के विभाजन को देखते हुए योजना तैयार करने में राज्यों का भाग लेना अनिवार्य था, इसलिए 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना की गई थी। राष्ट्रीय विकास परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्य विधानसभा में कोई भी धन विधेयक पूरा स्थापित नहीं किया जा सकता है बगैर, तो इस बगैर आपके राज्यपाल के, राज्य के राज्यपाल के संस्तुति के बिना कोई भी धन विधेयक पूरा स्थापित नहीं किया जा सकता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B. Next question देखते हैं 65 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से समिति, सॉरी, निम्नलिखित में से किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है? तो प्राकलन समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता है। प्राकलन समिति में लोकसभा के तीस सदस्य होते हैं, इसमें राज्यसभा के कोई भी सदस्य नहीं होते हैं। प्राकलन समिति को हम आकलन समिति भी कहते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आकलन समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी सिक्स, लोकसभा द्वारा विचारार्थ भेजे गए वित्त विधेयक को राज्यसभा अधिकतम कितने समय तक रोक सकती है? तो चौदह दिन तक रोक सकती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। वित्त विधेयक को लोकसभा में पारित होने के बाद उसकी संस्तुति के लिए राज्यसभा में भेजा जाता है। राज्यसभा वित्त विधेयक के बारे में केवल सिफारिश कर सकता है और ये लोकसभा पर निर्भर करता है कि उस सिफारिश को वो माने या ना माने। और अगर राज्यसभा को चौदह दिन के भीतर अपनी राय भी भेजनी होती है, अगर वो उन्होंने नहीं भेजा तो उस बिल को अपने आप ही पारित समझा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन, इनमें से कौन से राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है? तो सूचना का अधिकार जो है, मौलिक अधिकार नाइनटीन ए वी के में वर्णित है, और आपका सूचना का अधिकार जो है वो नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित नहीं है। बात बाकी जो है ऑप्शन नंबर ए, मद निषेध, काम का अधिकार, समान कार्य हेतु समान वेतन, ये सारे आपके नीति निर्देशक सिद्धांतों में सम्मिलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटी एट, भारत के संविधान स्पष्टता प्रेस की आज़ादी की व्यवस्था नहीं करता, किंतु यह आज़ादी अंतर्निहित है, अनुच्छेद किसमें? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, नाइनटीन फर्स्ट का ए में पार्ट में है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 में क्या है? स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया है। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद नाइनटीन ए में बोलने की स्वतंत्रता वर्णित है। यह यह भी स्वतंत्रता के अधिकार अधिकार के अंतर्गत आता है। और प्रेस की स्वतंत्रता का वर्णन नाइनटीन ए के नाइनटीन एक में ही निहित है, वर्णित है मतलब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन भूमि रिकॉर्ड अधिकारी है? तो पटवारी को हम भूमि रिकॉर्ड अधिकारी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाएगा। देखिए, पटवारी प्रणाली की शुरुआत सर्वप्रथम शेरशाह सूरी के शासनकाल के दौरान की गई थी। बाद में अकबर ने इस प्रणाली को बढ़ावा भी दिया। वर्तमान में पटवारी राजस्व विभाग में ग्राम स्तर का अधिकारी होता है, ये गवर्नमेंट ऑफिस अधिकारी होते हैं। पटवारी ग्रामीण क्षेत्रों में सरकार का प्रशासनिक पद होता है, जो अपने क्षेत्र के भूमि संबंधी विवाद का निपटारा करता है। तो भूमि रिकॉर्ड अधिकारी कौन होता है? पटवारी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवेंटी, राष्ट्रपति ये सांसद का हिस्सा नहीं होते, तो बिल्कुल ही गलत है, राष्ट्रपति सांसद का हिस्सा होते, तो B is the right answer. देखिए, संविधान के अनुच्छेद 79 के अनुसार सांसद में राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा शामिल होते हैं। भारत के राष्ट्रपति को राज्य का प्रमुख माना जाता है, इसलिए उन्हें संघ का कार्यकारी प्रमुख भी कहा जाता है। दोनों सदन में बिल अगर पारित हो जाते हैं तो उस बिल पे अगर राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षर कर दिए जाते हैं तो वो बिल क्या होता है, एक्ट में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब बिल आपके कानून बन जाता है।
बिना राष्ट्रपति के शासन का कोई भी बिल कानून में परिवर्तित नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 71, भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह होते हैं? तो भारत का प्रधानमंत्री जो होते हैं मंत्रिपरिषद के सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति, जैसे मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होते हैं। तो प्रधानमंत्री भी मंत्रिपरिषद में ही आते हैं, तो वो भी लोकसभा के प्रति ही उत्तरदायी होंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर सी आपका लोकसभा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए भारतीय संविधान के अनुच्छेद इट मीन्स आर्टिकल 75(1 के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है और प्रधानमंत्री सांसद के निम्न सदन के नेता होते हैं। तो अनुच्छेद 75(3 के अनुसार मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, तो प्रधानमंत्री भी लोकसभा के प्रति ही उत्तरदायी होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 72 नंबर क्वेश्चन, एक एमपी की सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन में लगातार फिलिंग द ब्लैंक्स है की अवधि के लिए अनुपस्थित रहता है। तो वो दो माह के लिए अगर उपस्थित उपस्थित रहता है, मतलब 60 दिनों के लिए अगर उप, अनुपस्थित रहता है तो उसको उस पद को रिक्त घोषित कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 73 नंबर क्वेश्चन, किस साल रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा 1973 ईस्वी में रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था। Option number C right answer है। रेगुलेटिंग एक्ट नाइनटी सॉरी 1773 में, 1973 गलत से बोल दिया मैंने, 1773 में, में भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के कर्मचारियों के मनमानी और को रोकने के लिए, उसे नियंत्रित करने के लिए रेगुलेटिंग एक्ट पास किया गया था। और उस समय भारत का गवर्न, बंगाल का गवर्नर कौन था? वारेन हेस्टिंग, वारेन हेस्टिंग था। इसी एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी, जो कि कलकत्ता में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 74 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधानों की संघीय सांसद और राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों और कानूनों पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 32। देखिए आर्टिकल 245 और 255 में संघ तथा राज्यों के बीच विधायी शक्तियों का वितरण का वर्णन किया गया है और आर्टिकल 245 के अनुसार सांसद द्वारा बनाए गए कानून के बारे में राज्य आपत्ति नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ई बिज संबंधित है, मतलब ई बिज मतलब इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस। तो इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस जो कि भारत का गवर्न वेब पोर्टल है, जो व्यवसायियों की व्यवसायियों की सरकार के साथ अंतःक्रियाओं में सरलता एवं सुविधा प्रदान करने के लिए उनके उद्देश्य से इसे स्थापित किया गया था, बनाया गया था। तो ये सरकारी, इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सरकारी सेवाओं की पहुंच हेतु एकल द्वारा प्लेटफॉर्म है, ये वेब प्लेटफॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मानव पूंजी में बढ़ता हुआ विनियोग अग्रसारित करता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा देखिए संसाधनों का समुचित प्रयोग, उत्पादकता में वृद्धि और कुशलता में विकास, ये सारे को अग्रसारित करता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, option number D. Next question देखते हैं, हरित क्रांति नई कृषि व्यूह रचना का परिणाम थी जो कि बीसवीं सदी में प्रारंभ की गई थी। भारत में हरित क्रांति का प्रारंभ कब हुआ था? उन्नीस सौ सोलह, सॉरी, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स ईस्वी में हुआ था। भारत में इस क्रांति का जनक किसको माना जाता है? वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन को इसका जनक माना जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, सातवें दशक के दौरान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नई आर्थिक निधि नीति घोषित की गई थी। प्रधानमंत्री किन, कौन प्रधानमंत्री ने इनको घोषित किया था? तो उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नई आर्थिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में घोषित की गई थी। उस समय भारत के प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव थे तथा वित्त मंत्री हमारे मनमोहन सिंह थे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Narasimha Rao के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेवेंटी नाइन, स्वामित्व के आधार पर निम्नलिखित में से कौन एक अन्य से भिन्न है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कंपनी का ऋण पत्र। देखिए जीवन बीमा निगम पॉलिसी जो है, एल आई सी है, बैंक का समाधि जमा है, किसान विकास पत्र, ये जो सारे हैं जिस व्यक्ति के नाम होता है उसी का अंत तक उस पर अधिकार होता है, स्वामित्व होता है। लेकिन कंपनी का ऋण पत्र है, इसका स्वामित्व बदलता रहता है, तो ये भिन्न है कंपनी का ऋण पत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पूंजी बाजार से आशय है, तो पूंजी बाजार से आशय हो जाएगा दिल्ली, मुंबई औद्योगिक गलियारा में वर्ष दो हज़ार, सॉरी, पूंजी बाजार से आप शेयर मार्केट है और मुद्रा बाजार से ऐसा है बैंकिंग प्रणाली है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शेयर बाजार से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी क्वेश्चन नंबर एटी तक ही है, एटी वन से आपके क्वेश्चन मैथ्स के क्वेश्चन हैं जिसके सॉल्यूशन आपको pdf के फॉर्म में उपलब्ध करा दिए जाएंगे। अगर हम आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए और अपने कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको हमारा वीडियो कैसा लगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। और अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.